आज हम देखेंगे पूर्णांकों के क्रम विनिमेय गुण से संबंधित मिथ्या धारणा और साधारण गलतियाँ। मिथ्या धारणा एक एक दिन शशि और विशाल पूर्णांकों के विभाजन का क्रम विनिमेय गुण सीख रहे थे। शशि का कहना था कि पूर्णांकों का विभाजन क्रम विनिमेय नहीं है। अपना कहना सत्यापित करने के लिए उसने यह उदाहरण दिया, लेकिन विशाल यह मानने को तैयार नहीं था। उसका कहना था कि पूर्णांकों का विभाजन क्रम विनिमेय है। अपना कहना सत्यापित करने के लिए उसने यह उदाहरण दिया। क्या आप बता सकते हैं यह कौन सही है? शशि ने ऋण नौ को ऋण तीन से विभाजित कर परिणाम प्राप्त किया तीन और ऋण तीन को ऋण नौ से विभाजित कर परिणाम प्राप्त किया एक बटे तीन। दोनों के परिणाम देखकर शशि ने सही सोचा कि यहाँ परिणाम बराबर नहीं है, इसलिए विभाजन किसी भी क्रम में नहीं किया जा सकता, यानी कि विभाजन क्रम विनिमेय नहीं है। विशाल ने तीन को ऋण तीन से विभाजित कर परिणाम प्राप्त किया ऋण एक, इसी तरह ऋण तीन को तीन से विभाजित कर परिणाम प्राप्त किया ऋण एक। दोनों स्थितियों में परिणाम बराबर प्राप्त होने के कारण विशाल की समझ बन गई कि पूर्णांकों का विभाजन क्रम विनिमेय है, लेकिन यह एक गलत समझ है। विशाल से गलती यह हुई कि उसने पूर्णांकों के विभाजन की कुछ और स्थितियों की जांच नहीं की। सही समझ यह है कि विभाजन क्रम विनिमेय नहीं है, क्योंकि प्रत्येक स्थिति में दो पूर्णांकों के विभाजन से प्राप्त परिणाम उनका क्रम बदलकर प्राप्त होने वाले परिणाम के बराबर नहीं होता, इसलिए विशाल गलत है और शशि सही है। अब आइए देखें क्रम विनिमेय गुण से संबंधित कुछ साधारण गलतियाँ। कई बार क्रम विनिमेय गुण सिर्फ सूत्र के रूप में याद कर लिया जाता है, लेकिन इसका प्रयोग योग या गुणन की संक्रिया को आसान बनाने के लिए नहीं किया जाता। जैसे ऋण बारह धन ऋण सतासी धन ऋण आठ का परिणाम पता करने के लिए पूर्णांकों को दिए क्रम में ही जोड़ा जाता है। यह समझना जरूरी है कि क्रम बदलने से यानी कि ऋण बारह धन ऋण आठ धन ऋण सतासी करने से परिणाम बहुत आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। इसी तरह अगर पूर्णांकों का गुणन करना हो तो ऋण पाँच गुणा इकतालीस गुणा ऋण दो करने के स्थान पर ऋण पाँच गुना ऋण दो गुणा इकतालीस का परिणाम प्राप्त करना आसान है। इसलिए क्रम विनिमेय गुण का उपयोग व्यवहारिक जीवन में समझना आवश्यक है। क्रम विनिमेय गुण के लिए सूत्र है ए गुना बी बराबर बी गुना ए। कई बार बच्चे यह समझते हैं कि यह गुण तभी उपयोगी है जब सिर्फ दो पूर्णांकों का गुणन किया गया हो। बच्चे यह नहीं समझ पाते कि दो से अधिक पूर्णांकों के गुणन का क्रम भी बदला जा सकता है। जैसे ऋण दो गुना ऋण चार गुना ऋण पाँच को ऋण दो गुना ऋण पाँच गुना ऋण चार, ऋण पाँच गुना ऋण दो गुना ऋण चार या ऋण पाँच गुना ऋण चार गुणा ऋण दो ऐसे भी गुणा किया जा सकता है। इन सभी का परिणाम बराबर आएगा। इसी तरह दो से अधिक पूर्णांकों के योग का भी क्रम बदला जा सकता है। क्रम बदलकर परिणाम बराबर ही आता है। आज हमने देखी पूर्णांकों के क्रम विनिमय गुण से संबंधित मिथ्या धारणा और कुछ साधारण गलतियाँ।